Shalin -Tina को जमकर Ignore कर रही हैं Sumbul, दोनों को लगा 440 वोट का झटका। जी हाँ, घर में Sumbul सुबह से Shalin और Tina को आज जमकर Ignore कर रही हैं और इस बात से दोनों हैरान भी हैं, परेशान भी हैं। दोनों का हाल कुछ वही हो रहा है कि ना कुछ कहते बन रहा है और ना चुप रहते बन रहा है। क्या खबर निकलकर सामने आ रही है Bigg Boss 16 live feed से, सब कुछ आपको हम बताएंगे इस वीडियो में। वेल, बहुत स्वागत है आपका TV Dhamaka पर और यहाँ अभी हम आपके लिए लेकर हाजिर हैं Bigg Boss के घर से लाइव फीड से जुड़ी एक इंटरेस्टिंग अपडेट। दरअसल आज लाइव फीड में देखने को मिल रहा है कि Sumbul जो है वो सुबह से Shalin और Tina को लगातार Ignore कर रही हैं। Tina का आज बर्थडे है, वो Shalin के साथ वक्त बिता रही हैं। इस दौरान Sumbul वहां से कई बार निकल कर जाती हैं, लेकिन वो इन दोनों की तरफ देखती भी नहीं है। ऐसा लगता है मानो वो इन दोनों को जानती ही नहीं है, कभी कोई रिश्ता ही नहीं रहा इनके साथ उनका। वो काफ़ी देर तक वहाँ रहती हैं, ऊपर जाती हैं, प्रियंका से बात करती हैं, लेकिन फिर भी इन दोनों को भाव नहीं देती हैं और ये दोनों जो है इस बात से हैरान और परेशान हैं। Tina और Shalin आपस में बात करते हुए भी नजर आए कि ये जो हो रहा है ये तो सोचा ही नहीं था, ये कैसे हो गया आखिर, हमें नहीं लगा था कि ऐसा कुछ भी हो जाएगा। Shalin भी कह रहे हैं कि लाइफ में अक्सर वही चीज़ें हो जाती हैं जो हमने सोची नहीं होती है, लेकिन ये तो तेवर बिल्कुल बदल गए हैं। जी हाँ, इस तरह से बिना नाम लिए कुछ ऐसी बातें ये लोग करते हुए नजर आ रहे हैं Sumbul के बारे में। Sumbul जो इन दोनों को आज बिल्कुल भाव नहीं दे रही हैं, क्योंकि ये लोग अक्सर पहले ये कहा करते थे, ये दोनों ही, कि Sumbul बार-बार हमारे पीछे आती है, हमसे बात करने की कोशिश करती है, हमें उससे बात नहीं करनी, फिर भी वो हमसे बात करती है और हमारे साथ वक्त बिताने की कोशिश करती है, तब कि हमें उससे कोई रिश्ता रखना ही नहीं है। हज़ार बार इन दोनों ने ये बातें कही है Sumbul के बारे में। Sumbul को परेशान करने की भी कोशिश की है, Sumbul को नीचा दिखाने की भी कोशिश की है और अब इन सब का खामियाजा इन्हें भुगतना पड़ रहा है, क्योंकि Sumbul जैसी अच्छी दोस्त को ये दोनों अब खो चुके हैं। Sumbul अब इनसे दोस्ती नहीं रखना चाहती है, ना ही इनसे बात करना चाहती है, इसीलिए अब वो इनसे डिस्टेंस मेंटेन कर रही हैं और इस बात का इन दोनों को भी एहसास है। लेकिन अब हालत वही हो रही है कि क्या कहें और क्या ना कहें, क्योंकि पहले तो ये खुद ही शिकायत कर रहे थे इस बात को लेकर। आप इस बारे में क्या सोचते हैं, क्या लगता है आपको, हमें कमेंट करके बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही साथ अगर नहीं किया है अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि Bigg Boss की ऐसी ही इंटरेस्टिंग अपडेट्स जो हैं वो आपसे बिल्कुल भी मिस ना हो और आप तक लगातार पहुंचती रहें।